बिहार में दो हज़ार पच्चीस के चुनाव की तैयारी चल रही है, लेकिन उसके ठीक पहले सत्ता का सेमीफाइनल का वक्त आ गया है। बिहार में दोनों ही गठबंधन के प्रमुख जो नेता है वो अपनी अपनी तैयारी कर रहे हैं। इस बीच नए दल के नेता भी अपनी दावेदारी और किस्मत आजमाने के लिए जगह की तलाश कर रहे थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बैठक कर रहे हैं। NDA के तमाम नेता अपनी अपनी समीक्षा करके जोड़ गांठ लगाकर किस तरीके से कहां पर जीत हासिल किया जाए, इस पेचीदगी में फंसे हुए थे। इधर यात्राओं का दौर शुरू हो चुका है। NDA के नेता भी यात्रा कर रहे हैं और महागठबंधन के नेता भी। तेजस्वी यादव अपनी यात्रा की शुरुआत कर चुके हैं और इसी बीच आज बिहार के अंदर चार सीटों पर उपचुनाव की घोषणा भी हो गई। दरअसल ये चार सीटें बिहार की वो सीटें हैं जिस पर अब से पहले तीन सीटों पर महागठबंधन का कब्जा था और एक सीट NDA के खाते में थी। दरअसल इन चारों सीट से बिहार के जो सांसद हैं वो चुनकर गए हैं और सबसे ज्यादा महागठबंधन के तीन उम्मीदवार इस बार लोकसभा पहुंचे हैं इसी सीट से, और NDA से जो जीतन राम मांझी हैं वो गया से गए हैं, तो उनका भी संसदीय क्षेत्र वही पड़ता है, इस वजह से वो विधायक थे। तो चार विधायक जब संसद पहुंच गए तो बिहार की चार सीटें खाली हो गई और इन चार सीटों पर उपचुनाव के लिए दोनों ही गठबंधन की तरफ से तैयारी की गई थी। महागठबंधन के उम्मीदवार लगभग पहले से फाइनल थे, तय थे, इस वजह से तेजस्वी यादव काफी निश्चिंत दिखाई पड़ रहे। लेकिन NDA के अंदर इन चार सीटों पर जो है वो काफी पहले से तैयारी की जा रही थी। इनमें से तीन सीटों पर NDA के अंदर भी लगभग नाम फाइनल कर लिए गए हैं, लेकिन चौथे सीट पर जो पेच है वो फंस गया है। दरअसल चौथे सीट पर भी लगभग नाम फाइनल था NDA के अंदर, लेकिन ऐन वक्त पर एक ऐसा मामला है जिस वजह से NDA के सामने दुविधा की स्थिति उत्पन्न हो गई। फिलहाल बिहार की चार सीटें सत्ता के लिए सेमीफाइनल इसलिए भी है क्योंकि कुछ महीने के बाद ही विधानसभा के चुनाव की घोषणा होगी। इधर नीतीश कुमार और उनकी पार्टी चाहती थी कि पहले ही चुनाव हो जाए, लेकिन उपचुनाव की प्रक्रिया के लिए आज जब इलेक्शन कमीशन महाराष्ट्र और झारखंड के विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर रहा था, तो उसी वक्त पूरे देश के जो सैंतालीस विधानसभा की सीटें खाली हुई है जो उपचुनाव के लिए, उसकी भी ऐलान किया गया और इनमें बिहार की चार सीटें भी खाली है। अब आपको बताते हैं कि पूरा माजरा क्या है। दरअसल बिहार के अंदर NDA में सीट बंटवारा का जो फॉर्मूला है वो लगभग पहले से तय हो चुका था। बिहार में जिन चार सीटों पर उपचुनाव होना है उसमें गया जिले की इमामगंज और बेलागंज विधानसभा सीट है, भोजपुर जिले की तरारी विधानसभा सीट और कैमूर जिले की रामगढ़ विधानसभा की सीट। इमामगंज से विधायक जीतन राम मांझी थे, बेलागंज से विधायक सुरेंद्र यादव, जबकि तरारी से लेफ्ट के विधायक, माले के विधायक सुदामा प्रसाद और रामगढ़ के विधायक सुधाकर सिंह जो राष्ट्रीय जनता दल के विधायक थे, जो अब सांसद बन गए हैं। अब जब यहाँ चुनाव हुआ लोकसभा के, तो इन सीटों से जो उम्मीदवार मैदान में उतरे थे वो चुनाव जीत गए और ये सीट विधानसभा में खाली हो गई और इन्हीं सीटों पर अब जो है वो चुनाव होना है। इसके लिए इन चार सीटों पर NDA में जो पा, शामिल पार्टियां हैं वो अपनी अपनी तैयारी कर रखी है। बीजेपी के हिस्से तरारी रामगढ़ विधानसभा की सीट आई है, जबकि इमामगंज सीट से जीतन राम मांझी की पार्टी हम चुनाव लड़ने की तैयारी कर चुकी है, जबकि जेडीयू के हिस्से बेलागंज की सीट आई है। ये NDA के अंदर का जो फॉर्मूला था। बिहार में विधानसभा की जिन चार सीटों पर उपचुनाव हो रहा है उनमें से तीन पर NDA ने अपना उम्मीदवार लगभग तय कर लिया है। गया जिले की इमामगंज सीट पर हम पार्टी के जिम्मे आई है, यानी जीतन राम मांझी को सीट मिली है और वहां से जीतन राम मांझी अपने और बेटे को राजनीति में उतारने का फैसला भी कर चुके हैं। मांझी के एक बेटे संतोष कुमार सुमन पहले से ही राजनीति में है और सरकार में मंत्री हैं। अब जीतन राम मांझी के दूसरे बेटे अरविंद कुमार सुमन इमामगंज सीट से हम पार्टी के उम्मीदवार बनाने बनने जा रहे हैं, जिसकी पूरी तैयारी जीतन राम मांझी और उनकी पार्टी ने कर लिया है। बीजेपी ने से आई तरारी और रामगढ़ की सीट के लिए उम्मीदवार है उनका भी नाम लगभग फाइनल कर लिया है। तरारी से बीजेपी की ओर से बाहुबली पूर्व विधायक सुनील पांडे के बेटे संदीप पांडे को उम्मीदवार बनाए जाना तय माना जा रहा है। सुनील पांडे हाल ही में बीजेपी में शामिल हुए हैं। सुनील पांडे करीब दो महीने पहले अपने बेटे संदीप पांडे के साथ भाजपा का दामन थामा था उन्होंने। उसी समय यह तय हो गया था कि संदीप पांडे को तरारी से उम्मीदवार बनाया जाएगा। वहीं कैमूर जिले की रामगढ़ सीट से बीजेपी ने पूर्व विधायक अशोक कुमार सिंह को उम्मीदवार बनाने का फैसला लिया है। अशोक कुमार सिंह दो हज़ार पंद्रह के विधानसभा चुनाव में रामगढ़ से विधायक चुने गए थे। हालांकि दो हज़ार बीस का विधानसभा का चुनाव वो हार गए थे। NDA में सिर्फ एक सीट का मामला अटका हुआ है और वो सीट है बेलागंज की सीट, जेडीयू के हिस्से है। दरअसल इस सीट से जेडीयू ने गया के बाहुबली परिवार से आने वाले पूर्व एम एल सी मनोरमा देवी और उनके बेटे रॉकी यादव को उम्मीदवार बनाने का किया था, लेकिन पिछले महीने उनके घर पर एन आई ए की रेड पड़ी थी। नक्सलियों से साठगांठ के आरोप में एन आई ए ने मनोरमा देवी के घर समेत कई अन्य ठिकानों पर छापेमारी की। छापेमारी के दौरान करोड़ों रुपए भी बरामद किए गए थे, जिन्हें गिनने के लिए बैंक से मशीन मंगाई गई थी। जेडीयू के एक नेता ने बताया कि इस छापेमारी के बाद मनोरमा देवी और उनके बेटे के ऊपर जो दाग लगा, उस दाग के बाद अब उनका कैंडिडेट बनने की संभावना लगभग खत्म हो गई है। अब वहां से नया उम्मीदवार जो है वो जनता दल यूनाइटेड तलाश रहा है। जेडीयू ने पहले यादव उम्मीदवार खड़ा करने का फैसला किया था, लेकिन अब कुशवाहा नेता बनाए जाने के जाने को लेकर विचार के अंदर किया जा रहा है। हालांकि अब तक किसी एक नाम पर सहमति नहीं बनी है, इस वजह से वो नाम फाइनल नहीं हुआ। अब सत्ता का सेमीफाइनल इस उपचुनाव को इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि कुछ ही महीने बाद मुख्य तौर पे दो हज़ार पच्चीस में विधानसभा चुनाव की जो है घोषणा हो जाएगी और उसकी तैयारी अभी से ही बिहार की सभी राजनीतिक पार्टियां कर रही हैं। बिहार की चार सीटों पर उपचुनाव को लेकर सत्ता का सेमीफाइनल इसलिए माना जा रहा है। बिहार में अगले साल विधानसभा चुनाव हो जा रहे हैं, इससे पहले चार सीटों पर उपचुनाव है। इसमें जिस पार्टी या गठबंधन को बढ़त मिलेगी हौसले बुलंद होंगे। हालांकि चार सीटों पर जीत हार से बिहार की सरकार पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है। बिहार में विधानसभा की चार सीटों पर उपचुनाव, NDA के तीन उम्मीदवारों के जो नाम है वो तय है, चौथे का जो मामला है वो अभी फिलहाल अटका हुआ है। वैसे विधानसभा की इन चार सीटों पर उपचुनाव के जो नतीजे आएंगे उससे सरकार के सेहत पर कोई असर नहीं पड़ने जा, जा रहा है, क्योंकि इन चार सीटों से एक जीतन राम मांझी को छोड़ दिया जाए तो तीन सीटें जो थी वो विपक्ष के खेमे में थी। तेजस्वी यादव की ताकत इस हार और जीत से विधानसभा में कम या ज्यादा हो सकती है। दरअसल बिहार में नीतीश कुमार जब महागठबंधन से अलग होकर वापस NDA के साथ सरकार बना रहे थे तब तेजस्वी यादव खेला करने की बातें कहते, लेकिन विधानसभा में जिस ताकत के बदौलत तेजस्वी नीतीश कुमार को चुनौती दे रहे थे, नीतीश कुमार ने उनकी वो ताकत विधानसभा में कमजोर कर दी और विधानसभा में तेजस्वी यादव के सामने से उनके नाक के नीचे से उनके विधायक को उठाकर सत्ता पक्ष में बिठा लिया गया था। रही सही कसर बीजेपी के सम्राट चौधरी ने पूरी कर ली। जब सम्राट महागठबंधन के कई विधायकों को उनके खेमे से उठाकर अपने हिस्से में रख लिया, कई राजद और कांग्रेस के विधायक गठबंधन को छोड़कर, पार्टी को छोड़कर वो बीजेपी में शामिल हो गए। आधिकारिक तौर पर इसका ऐलान कर दिया गया। हालांकि उनके ऊपर तेजस्वी यादव और उनकी पार्टी ने विधानसभा स्पीकर को उनके इस आचरण के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए पत्र तक लिखा है, लेकिन विधानसभा में अब तक इस मामले पर कार्रवाई पेंडिंग है। इस वजह से तेजस्वी यादव की ताकत जो विधानसभा में पहले ज्यादा थी वो कम हुई है और इस जीत और हार से यह तय होगा कि तेजस्वी अपनी ताकत को बढ़ा पाते हैं या फिर नीतीश कुमार और जो NDA गठबंधन बिहार की सरकार में है उनकी ताकत फिर से बढ़ती है। फिलहाल इस सेमीफाइनल को लेकर जिस तरीके से कहा जा रहा है कि बिहार में इन चार सीटों से नीतीश और तेजस्वी का आने वाला भविष्य तय होगा, उससे ज्यादा बिहार के अंदर जो नई पार्टी अपना भविष्य तलाशने के लिए इस रणभूमि में कूदेंगी उनका भी भविष्य दांव पर होगा।
भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनने के लिए आठ आठ शून्य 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 दो शून्य दो चार पर मिस्ड कॉल करें। निवेदक भारतीय जनता पार्टी बिहार। पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया,
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.